हेलो एवरीवन, 24 वाले स्टूडेंट्स के लिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस करना चाहूंगा। NIMCET 24 स्टूडेंट के लिए हम लोग न्यू बैच जो है वो सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी से स्टार्ट कर रहे हैं। ऑलरेडी कई सारे बैच हो चुके हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं, पर अभी भी मैं बोलूंगा वो बच्चे जो कि 24 को टारगेट कर रहे हैं, मींस जो सेकंड ईयर में है या जो फाइनल ईयर में है और जिन्होंने अभी तक टारगेट नहीं किया है और वो सोचते हैं 24 में करना है, तो मैं उन सभी को बोलूंगा कि राइट टाइम है कि आप अभी से ज्वाइन करें। तो इस बैच के क्या-क्या यूनिक फीचर्स होंगे मैं बात करूंगा आपसे। सबसे पहले नंबर 1 कि ये बैच सिक्सटीन्थ ऑफ जैन से स्टार्ट होगा और इस बैच में हम लोग सिलेबस को 3 टाइम कवर करेंगे। पहला सेशन जुलाई, जनवरी से जुलाई तक लगभग चलेगा, फिर जन-, जुलाई से दिसंबर तक, और फिर जनवरी के बाद एक क्विक रिवीजन होगा। अक्सर क्या होता है कि हम इतने लेट ज्वाइन करते हैं कि कई बार सिलेबस कवर नहीं होता या इतना स्ट्रेस या प्रेशर हो जाता है कि हम सिलेबस को प्रॉपरली नहीं कर पाते या रैंक नहीं आती। तो मैं आप सभी को बोलूंगा कि जितना प्रॉपर टाइम पे हम स्टार्ट करते हैं, ऐसा नहीं कि इस बैच के बाद बैच नहीं होंगे, स्टार्ट होंगे, पर आप जितना लेट स्टार्ट करते हैं उतना आपके ऊपर प्रेशर बढ़ता है, और जितना जल्दी करते हैं उतनी फ्रीडम के साथ पढ़ाई कर सकते हैं। स्पेशली जो बच्चे कॉलेज जाते हैं, आपको 3 बार सिलेबस होने की वजह से 2 बार तो कंप्लीट होगा, एक बार रिवीजन, तो आपको कहीं एक तो प्रेशर नहीं आएगा। जब भी सेमेस्टर एग्जाम होंगे आप ब्रेक भी ले सकते हैं, वो पोर्शन को आप बाद में कवर कर लें या रिकॉर्डेड फॉर्म में कर लें। ये जो लाइव क्लास है इसको आप लाइव के साथ साथ बाद में भी कभी देख सकते हैं अगर कोई क्लास मिस हो जाए। दूसरा, इस बैच के साथ आपको कंप्लीट स्टडी मटेरियल होगा जिसमें कि zero level sheet, daily practice sheet, zero level मतलब बिल्कुल बेसिक, फिर डेली प्रैक्टिस, फिर टीडब्ल्यूपीटी, टॉपिक वाइज टेस्ट और वीकली संडे टेस्ट और उसका लाइव एनालिसिस। यानी ये अपने आप में कंप्लीट मॉड्यूल होगा, आपको कोई अलग से गाइड खरीदने की जरूरत नहीं होगी। और वीकली एक प्लान होगा एवरी डे। अभी क्योंकि 24 का बैच है और हमारे पास करीब करीब 18 मंथ, 15 से, अ, 17 से 18 मंथ का टाइम है, तो पर डे 1 क्लास होगी और हो सकता है 2 क्लास भी हो। और जैसे जैसे एग्जाम्स का टाइम बढ़ता जाता है, क्लास के करीब आते जाते हैं, क्लास भी बढ़ती जाती है और हर क्लास की ड्यूरेशन मिनिमम 1.5 आवर होती है, पर नॉर्मली टू, टू एंड हाफ आवर चलती है, जिसमें आपका मैथ्स पूरा कवर होगा, कंप्यूटर फंडामेंटल कवर होगा, लॉजिकल रीजनिंग, क्वांटिटी एप्टीट्यूड। तो समय रहते पढ़ने के हमें अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो मैं आपको एक ही बात बोलूंगा कि अगर आपने मन बनाया है और आपने सोचा है कि मुझे NIMCET या अच्छे कॉलेज जैसे सीईटी, सीयूटी या डीयू इन जैसे कॉलेजेस में जाना है, तो राइट टाइम है, एक्शन लीजिए और स्टार्ट कर दीजिए प्रिपरेशन। Thank you.